आज की वीडियो में हम लोग जानेंगे कि मेहंदी की पत्तियों से हम अपने लिए मेहंदी पेस्ट कैसे तैयार कर सकते हैं। बिल्कुल नेचुरल तरीका शेयर करूंगी और इसमें केवल मैं दो ही चीज़ ऐड करने वाली हूं जो आपको आसानी से घर में मिल जाएगा। ये आपको एक नेचुरल कलर देगा, आपके बालों को कंडीशनिंग करेगा एंड हाँ, बालों से रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा। कैसे आपको ये मेहंदी बनानी है, कैसे इसे लगाना है और क्या-क्या फॉलो करना है मेहंदी के साथ, वो सब कुछ आज डिटेल में बताऊंगी। तो चलो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए मेहंदी का पेस्ट तैयार करते हैं, लेकिन उससे पहले हमें चाहिए मेहंदी की पत्तियां। तो आपके घर के आसपास जहां पे मेहंदी का पेड़ है वहां से आप पत्तियां ले आइए। पत्तियां थोड़ी ज़्यादा मात्रा से, अ, मात्रा में लाइएगा, यानी अगर आपके बालों की लेंथ कम है तो आपको कम पत्तियों की ज़रूरत पड़ेगी, अगर आपके बालों की लेंथ अच्छी है तो आपको ज़्यादा पत्तियों की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप अपने बालों के अनुसार पत्तियों को इकट्ठा कर लीजिए। घर आकर डंठल और पत-, पत्तों को अलग कर दीजिए और अच्छे तरह से पत्तियों को वॉश कर लीजिए। उस पर कोई धूल मिट्टी नहीं होना चाहिए, कोई गंदगी नहीं होना चाहिए। अब हमें तैयार करना है पेस्ट। तो उसके लिए सबसे पहले आप एक कप पानी उबाल लीजिए और उसमें एक चम्मच चाय की पत्ती का डाल, डाल दीजिए, काफ़ी अच्छा कलर आएगा। तो, अ, इसे दो से तीन मिनट उबालना है, उसके बाद इसे, अ, बंद कर देना है गैस को, ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। उधर आपके, आपको क्या करना है, मिक्सी पार्ट में आपको सारी पत्तियां डाल देनी है, जितनी भी पत्तियां आप यूज करने वाले हो अपने बालों के लेंथ के अनुसार। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दही, जो एक बहुत ही अच्छा, अ, कंडीशनर की तरह वर्क करता है हमारे हेयर के, हेयर पर और हे-, अ, हेयर के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। अब यहाँ पे एक ट्विस्ट होने वाला है, मैं चाय की पत्ती जो है वो पूरा यूज करने वाली हूँ, इसे छानने वाली नहीं हूँ, क्योंकि मैं ग्राइंडर यूज़ कर रही हूँ। तो इसमें जो चाय की पत्तियाँ होंगी वो अच्छी तरह से ग्राइंड हो जाएंगी। और आपको बता दें चाय की पत्तियों का जो कलर है ना वो बहुत ही प्यारा आता है। तो मैं कुछ भी बर्बादी नहीं करने वाली और बस मैं इसी को ऐड करने वाली हूँ। मैंने यहाँ पे केवल दो चीज़ ऐड की है आ, मेहंदी में, एक दही और एक चाय पत्ती। आप चाहो तो इसमें आप मेथी दाने ऐड कर सकते हैं, गुड़हल ऐड, ऐड कर सकते हैं, आंवला पाउडर ऐड कर सकते हैं, शिकाकाई, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं आप ऐड कर सकते हैं। वो सारी चीज़ें भी काफ़ी अच्छी होती है बालों के लिए। मैं केवल कलर और कंडीशनिंग के लिए मेहंदी अप्लाई करना चाहती हूँ, ठीक है, एक नेचुरल लुक के लिए, इसलिए मैं केवल इन्हीं को यूज़ कर रही हूँ। अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेना है, बहुत अच्छी तरह से पिस जाएगा। पीसने के बाद से छानना वगैरह नहीं है, आपका पेस्ट बिल्कुल तैयार है बालों में अप्लाई करने के लिए। अब आपके घर में जो भी दादी हैं, चाची हैं, मम्मी हैं, पकड़ लो भाई किसी को और मेहंदी अपने बालों पे लगवा लो। अगर कोई नहीं है तो आप खुद भी लगा सकते हो, बहुत ज़्यादा इजी है, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। बस आपको मेहंदी लगाना है, तीन से चार घंटे के लिए छोड़ देना है ताकि ये अच्छे से सूख जाए, जो कलर है वो बालों में अच्छे से आ जाए और जो मेहंदी के गुण हैं, जो तत्व हैं, वो आपके बालों में चले जाएँ, जो जड़ हैं, जड़ों के अंदर भी चले जाएं। उसके बाद आप ठंडे पानी से, सादे पानी से अपने बालों को धुल लीजिए और अच्छे से जब बाल सूख जाए तो हेयर ऑयल लगाना बिल्कुल भी मत भूलिए, इसको स्किप मत करिए। इससे क्या होगा, आपके बाल बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे। शैम्पू, जब भी आप बाल धुले ना तो कोई शैम्पू या कंडीशनर अप्लाई ना करें, केवल सादे पानी से ही बाल धुलें। बाल धुलने के बाद अच्छे तरह से हेयर ऑयल अपने बालों पे लगाएं और फिर दूसरे दिन आपको करना है कोई भी नेचुरल शैम्पू, जो भी आप शैम्पू यूज करते हो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो। और आप देख सकते हो दो दिन का ये प्रोसेस है और बाल बहुत सुंदर हो चुके हैं।
तो दोस्तों देखा ना कितना इजी है इस मेहंदी को लगाना। जी हाँ, जैसे आप मेहंदी लाते हैं मार्केट से, वैसे ही आपको ये मेहंदी लानी है और इसे मिक्सी जार में पीस लेना है, उसके बाद अपने बालों पे अप्लाई करना है। जी हाँ, मेहंदी हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। ये हमारे बालों को नेचुरल कंडीशनिंग देती है, साथ ही हमारे बालों को हेयर ग्रोथ में मदद करती है। जी हाँ, मेहंदी जो होती है और साथ ही इसमें दही का उपयोग किया और बहुत सारी चीज़ें हैं मेहंदी के साथ ऐड कर सकते हैं, जैसे डीटा है, मेथी है, गुड़हल है, बहुत सारी चीज़ें हैं, आंवला है, इनको ऐड करके भी मेहंदी तैयार कर सकते हैं और नैचुरल मेहंदी है जिससे हमारे बालों को कोई भी नुकसान नहीं होगा। तो दोस्तों इस मेहंदी को अगर आपको मिल जाए तो ज़रूर लगाइएगा ये वाली मेहंदी। और हाँ दोस्तों, इसका कलर भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर आता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करिएगा, नहीं पसंद आया तो अनलाइक करिएगा और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आज मेरे बाल कैसे लग रहे हैं और मैं कैसे लग रही हूँ, कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। और ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और हाँ दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में लगी घंटी बजा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।